मंजीत, हमारे पास दो जानदार महिला पुलिस आफिसर आपके सामने हैं आपको भी गर्व होता होगा वर्दी में इस स्थर पर बैठी हुए महिलाओं को देखकर मुझे तो होता है तालिया में जाकर आप स्वागत करिए और इनकी कहानिया सुनने के बाद आपको ये लगे लगेगा कि मेलाओं के हाथ में शक्त होने का अर्थ क्या होता है और इसका लाब और मतलब क्या होता है हमारे पास एक बहुत ही प्रसिद्ध प्रख्यात और अपने तरीके से प्रसाशन को चलाने वाली आइपेस नितू कमल जी है जिन्होंने बहुत सारी अलग अलग तरीके की लडाईया लड़ी है जो आमतर परा प्लिस के अधिकारियों से लडाई की उमीद नहीं करते है जो कानून विवस्था और बाकी चीजों को पढ़कर काम करते हैं एक बिल्कुल अलग तरीके का इनिशेटिव जो चत्तिसगर में लिया गया जहां पर महिला कमांडो बनाया गया और जहां पर शरेंडर्ड महिलाओं को उस कमांडो का पार्ट बनाया गया उसकी पहली मुखिया दोनों महिला है मारे साथ, आप दोनों का स्वागत है, मेरा पहला सवाल आप से दिनिशुरी जी, आपके पिता जी तो पुलिस में थे पर वह नहीं चाहते थे कि आप पोर्स में जाएं, फिर ऐसा क्यों आप अपने ये क्यों चुना, क्योंकि पिता की उनको लगता था कि आप कुछ और करें, ऐसा था? क्योंकिते थे कि उनके बच्चे थोड़ा आराम दायक वाली लाइफ जी हैं, लेकिन ऐसा हुआ कि पेसी का एक्जाम फाइट किया, तो किस्मत थी कि पोस्ट भी डिस्प की ही मिली, तो जब सेलेक्शन हुआ, तो सबसे पहले मैंने डैडी सही पोस्टिं की अपने कि पोस्ट मिल रही है, तो उनकी एकदम मिक्स्ट फीलिंग थी, एक तो कि वो जैसा चाहते नहीं थे, वैसा हो गया, और लेकिन एक खुशी वाली फीलिंग थी, कि जिस वो डिस्प उसी टाइम प्रमोट हुए थे, तो जिस पद पे उनका ये सोचना था, कि जिस पद पे म मेरे लिए बहुत गर्व की बात है कि पुलिस डिपार्टमेंट की रोल मॉडल मानी जानी माडम नीतु कमल माडम के साथ मेरे लिए बहुत प्राओड वाली फीलिंग है ये, और तो ऐसे, मतलब फिमेल ओफिसर्स को देख के मैं हमेशा इंस्पायर होती थी, तो जब द दी बताना चाहूंगी, जैसी मेरी ट्रेइनिंग कम्प्लीट हुई, फिल्ट रेनिंग मेरी राइपूर में हुई, और उसके बाद पहली ही पोस्टिंग आई, और जब पोस्टिंग लिस्ट देखी तो दन्ते वाड़ा, तो दन्ते वाड़ा सुनते ही, जैसे मन में एक दर आ हो गई, तो उन्होंने बोला मुझे कि जब भी आपके सामने कोई चैलेंज आता है, तो वही आपके लिए एक उपर्चनेटी साबित होती है, और मेरे डैड़ी ने भी अपनी आठ साल की सेवा दंते वाड़ा, सुक्मा और बीजापुर जिले में दी और उन्हें अपनी सर मेंटेन करना है, पर वो दंते वाड़ा एक ऐसी LWE एरिया, थोड़ी वर्किंग अलगे, वहां की सिक्यूरिटी आसपेक्ट अलग है, तो एक मौका था अच्छा काम करने का, तो बस उससे. नीतु कमल जी वास्तो में रोल मॉडेल है, आप यहां महिला पुलिस अधिकारियों के बीच में, इन से में जानना चाहेंगे कि वह आग पे चल के लोगों को दिखाने का किस्सा क्या था, उसको बहुत सारे लोग डिसकस करते हैं और बताते हैं कि आपने अंद विश्वास दूर करने के लिए लोगों को आग पर चल कर खुद दिखाया था, आम तर पर पुलिस अधिकारियों से इस तरीके की लड़ाईयों लड़ने के अप्यक्शा नहीं की जाती है आग पर चलने का घटना एक्शली हुआ था मुंगेली जिले में, जब में मुंगेली जिले में पुलिस अधिक्शा के तोर पर पदस थे, तो वहां पर बहुत केसे आते थे जहां पर लोग का मौत और या हत्या इस कारण से हो रहे हैं क्योंकि कुछ टोन ही या इस प्रकार में उस समय मेरे तातकाले आईजी विवेकानन सर का भी नाम लेंगे क्योंकि सर ने ही मुझे बताया थे कि इस प्रकार से नाकवूर में संस्ता है जो इसके खिलाफ लडाई लडते हैं आप उससे कॉंटैक कर दीजिए और जब वो लोग आये तो बोले कि मैडम हम लोग तो मुक्त हो जाए उन लोगों को यह ना लगे कि कोई स्पेशल पावर चाहिए अंगारों पर चलने के लिए बिल्कुल कोई स्पेशल पावर नहीं चाहिए वो सिर्फ और सिर्फ एक साइंटिफिक बाइस पर ही हो जाते हैं तो वो लोगों को समझाना चाह रहे थे इसी साथ थे सर्फ सेवा में आई थी आई थी वहां बिल्कुल सही लेकर पूँच चूटू कि ना जैसे असमें में बता दून कि मैं बहुत ही क्या बोलना चाह रहे हैं बहुत सौफ स्पोरकन और इस प्रकार से अधिकारी थे या अधिकारी नहीं बोलना चाहरूँग ऐसह मेर कि ये वर्दी पहने हैं, तो ये वर्दी के गरीमा रिखने के लिए आख में विश्वा सबसे इंपॉर्टेंट है तो मेरे खाल से जब उस तरह के से मैंने सोचा, मैंने सुना क्योंकि अधर्वाइस केरियर में बहुत ऐसे चैलेंज़ खूब फेस किये हैं और वो चैलेंज़ को गिने तो बहुत स्यादा है, लेकिन उससे स्यादा अंदर से जब हमारे अंदर से शक्ति आ जाते हैं, वो शक्ति हमको प्रेरना देते हैं कुछ भी करने के लिए और माफी चाहूँगी मेरे हिंदी थोड़ा सा कमज़ा है, केरल से हूँ अब अभी दस वारा साल से सीखा हूँ जरूर वो कौन सक्षन था जब आपको ऐसा लगा कि आपके अंदर के आत्म विश्वास के कारण आपने आपने बड़ी चीज हासिल किया या बड़ा चैलेंज ओवर कम किया ऐसा कोई घटना जो आपके जिए उन में घटी हो इस में मैं बताओं कि मी बच्पन से लेकर अभी तक मैं मतलब स्यादा पढ़ने में बहुत स्यादे विश्वास रखती थी तो पढ़ाई में मैंने हमेशा फोकस किये थे और बहुत स्यादा स्पोर्ट से इस टेप के एक्स्ट्रा केरिकलर अक्टिविटीज में में कम इनवॉल्ट थे तो जब उस समय पर हम लोग का पुलिस ट्रेनिंग हुआ था नैशनल पुलिस अकैडमी में नैशनल पुलिस अकैडमी में जब इस प्रकार से फिजिकल ट्रेनिंग के माधियम से हम लोग आई पिस में आते हैं तो उस समय पर जब वो रियलाइसेशन हुआ तो पूरे दिल, जान और सब लगा कर जब वो ट्रेनिंग किये है मुझे लग रहे है कि वो ट्रेनिंग ही मेरे सबसे बड़ा फांडेशन है जिसके आधार पर चत्रजगर में आये हैं और यहां पर मेरे होम स्टेट नहीं है लेकिन यहां पर आने के बात लोगों का भी बहुत प्रेम पुरत्साहन मिला और इसके आधार पर अच्छे से काम करने के एक मौका यहां पर मिला मुझे मादम नंद जो दंतेश्री लाके की चर्चा काफी बड़त्तक होती है और आपके पास अपने एक्सपिरियंसेज भी हैं लिफ्पिंग एक्स्ट्रिमिस्ट अरिया में नक्सली अरिया में अपरेशन्स को कमांड करने के को यही घटना हमारी महिलाओं को जो प्रेद करे अविद एक्सपिक जंतेश्वी फाईटर्स का जो सबसे मिन कमपोनेंट है वो सॉरेंडर काडर महिलानकसली अं का है मतलब महिलानकसली ओं के वोपोर्स में शामिल होने से पहले उनका जब जब तो यह हाउस वाई बनके ही रहे गे थे, जबकि यह वहाँ लडाके का काम करते थे, तो वह लडाके वाली बात तो उनमें पहले से थी, बस वह पहले राष्ट्र विरोधी विजारधारा के थे, तो इसमें शामिल होने के बाद उनके इंट का हमको बहुत ज्यादा फाइदा म कंप जब स्टैबिश वा तो जब कोई काम स्टैब्लिश उटा है, तो ग्रामीना झोическим का जब कसे थे, तो उनक्सल मोग जदा धरोता है, तो बहुत हम, कि बहुत कहते हैं, वह नहीं चाहते हैं के वहाँ पर केंप स्टैबलिशे घ्बलिश हो, तो उस आएं के, के टाइम् तो कई बार पुलिस के उपर जूटे आरोप लगते थे, महिलाओं से छेट शाड के इस तरह के जूटे आरोप लगते थे, तो महिलाओं ने फ्रेंट, जो दंतेशवी फाइटर्स है, उसने फ्रेंट लाइन में रहे के इस चैलेंज को फेस किया, उनसे सामना किया, तो बहुत इसली हम उनको काउंटर कर पाये, और पोटाली कैम जो सक्सेसफुली वहाँ इस्टैबलिश हो गया है, तो उसमें बहुत अच्छा एक अचीवमेंट था दंतेशवी फाइटर्स की वज़े से, और जब भी जैसे गाओं में सर्च उपरेशन के लिए जाते थे, य क्योंकि वह वहाँ की स्थानी महिलाए हैं तो उनसे वह एक अपनापन महसूस करते थे, तो उससे भी उनको एक मोटिवेशन मिलता था, तो हमारा सोर्स और ज्यादा बढ़ता था, वह और हमको इंटेलिजेंस, मतलब और ज्यादा हमको इन्फरमेशन देते थे, हमारी पर चर्चा सुनी और ये चत्रिसगड़ की एक बड़ी समस्या है, आप ने उस इनिशेटिव को कैसे शुरू किया और कैसे रन किया, गुलाबी गाम भी मेरे मुंगेली के पदस्तना में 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 किये थे, उसके बाद जांजगिर और बाकी जिल्ले में हमने उसको महिला कमा होते थे, लोकल इंटलिजन्स नहीं बोलना चाहूंगी क्योंकि इंटलिजन्स एक बड़ा शब्द है, लेकिन जितना अंटी सोशल के एक्टिविटीज वहां पर होते हैं, वो अबाद शराब हो सकते हैं, जुआ हो सकते हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं तो छेट खानी हो स सकते हैं, तो वो भी अच्छी बात है कि जैसे वहां पर हर जगा पर वोकेशनल इंस्टिटूट से जहां से वोच्मैन में या सेक्यूरिटी गाच्छी इस प्रकार से वे नौकरी में भी आसकते हैं, तो वो भी हमने ट्राइ कि तो एक एक इंक्लूसिव और प्राइशनल तो उनौन से जगार, गोच प्रणे पैट्रोलिंग पैट्रोलिंग करते थे, रिसे आँज पर जोग के अनुग की इस प्राकार के प्ढूसियों से अजगे लेखे बता बीयों के अशनल पर कि अच्छी रास्ते में लेकर आई, मैं घृषने काफी प्रेयास क और अब दोनोंओं लोहोंसे प्रशन है, आप लोग अपने तरह से उत्तर मेशैं कि शाव conve ein फलवासन देवीजी ने सवाल उठाया, कि जो एड्मिस्ट्रेशन है उसके अंदर जेंडर सेंस्टिविटी नहीं है और चुझकि जाधा तर जगे पुरुष अधिकारी ही हैं उच पदों के उपर डियस्पी और बाकी जगे तो महिलाओं के मामले दर्ज करने में महिलाओं के अपराधों की सुनवाई करने में उन्हें तेजी से निस्तारान करने में वो सेंस पुलिस के पूरे स्ट्रॉक्टर का भू चोटा सा हिस्सा है तो आपको दोनों लोगों को चुट कि आप दोनों लोग उस पत पर हैं जहां पुलिस अधिकारी भी पुरुष पुलिस अधिकारी भी आपके संकक्ष है आपको ऐसा महसूस हुआ कि पूरे पराफिनेलिया में या पुरे सिक्यूरिटी सिस्ट्रम के पराफिनेलिया में जेंडर सेंस्टिविटी की कमी है क्या महिलाओं को लेकर महिलाओं के अपरादों को लेकर पुलिस प्रशासन उतना सक्रिय चुस्त नहीं होता मुझे ऐसे बिल्कुल नहीं लग रहे है क्योंकि महिला संबंदी अपराद जो है वो हमेशा हमारे हाइस्ट प्रारिटी में है लेकिन जैसे हमारे जो प्रार्थी है विक्टिम है वो हमेशा हिचकते है अगर एक पुलिस मतलब मेल पुलिस ओफिसर से खुलकर बात करने में उ से दाड़ों इसके साथ हमने ऐसे रूम्स भी बनाया है जो संवेधिन रूम्स कुझे लो में चायल्ड या महिला से नहीं नहीं वो क्या अंगांड बात कर सकते है और इस Irish कली कि मड्यों हमारे जो presenting संवेधिन शीलता है दीखते है और दूसरी बात है कि जहां संभव है कि ह हम लोग यह महिला ड़स के माधिम से ही वो करते है और बाई चैन्स वो अगर कोई अवकाश में है या ऐसे कुछ है तो आसपास की धाना शेतर से हम वहां पर भेजते है और हम जब महिला संबंदी एक अपरयात का कहीं से भी हमको सूचना मिलते है तो हम लोग आज के दिन हमार ट्राइल्स जो चलते है उसमें भी हम लोग समन्स वरन का आसानी से तामिल करवा दीजिये ता कि मतलब पेशी जल्दी हो जाए और पेशी जल्दी हो जाते है तो उसमें अपरयादों को चिन्नित करकर हम उसके एंड तक लेकर जाने का पूरा यह है लेकिन कहीं कहीं जब से प्रिंसितिविटी या हमारे सम्वेधन शिल्ता की ऊपर क्वेस्चिन मार कुटते है तो वो मुझे लगते है कि वो एक जेनरली कुछ यह है जैसे वरदी की ऊपर यह खाकी की आप हम लोग बहुत लांचने सुनते है लेकिन इसका मतलब थोड़ी है कि हार लांचन सही है ज वो बिलकुल आपके सुरक्षा के लिए सबके सुरक्षा के लिए हम लोग सभी ततपरता से यह ड्यूटी करेंगे तो यह बहुत लांचने जब हमारे उपर उड़ते है तो वो लांचनों के हमारे पास भी बहुत इस तरीके से जवाब है क्योंकि हर लांचन सही नहीं है य इसके अलबा वहां रे पोडिकांचन जो सामाजिक धांचा है, जहा हम महिला आया हैं। पहसं हैं नक्सरीयों के लड़ाय लडती है। अफ선 के बीछ में कहीं दनतेश्री फाइंटर्ण ने उसे भी बदलने की कोशिस की हैं कि दाका हुडन। जे बिल्कुल, दंतेशवी फाइटर्स का जब गठन हुआ और उसके बाद फिर वो प्रॉपर, जैसे स्टार्टिंग में एक दम उपरेशन में ना जाके, मतलब सिविक एक्षन वगरा में वो शामिल हुई, तो उससे जब ये ख़वर फैली, तो कुछ ऐसे इंसिडेंट हु उसको देख के वो इतनी ज़्यादा प्रभावित हुई कि उसने वही पर इच्छा जटाई की मैं सरेंडर करना चाहती हूँ और उसने ये भी बोला कि मैं दंतेशवी फाइटर्स का हिस्सा बनना चाहती हूँ तो एक बहुत अच्छी बात थी है तो ऐसे इससे क्या नक्सल तो अच्छी के अच्छी संगठन के अंधर वह ए यहां से महिलाओं को दूर करने में मदद मिली है या अभी भी नक्सली संगठन के बाढ़ाओं की सख्रियता या विमन फाइटर्स ये फिमल फाइटर से उनके संख्या लगातार उतनी ही बनी हुई है इसे कोई फर्क पड़ा है पूरे संगठन के नक्सलियों के संगठन के नाचे में अभी तक आप आप वहां थी है तो आप वहां से मुख्य भूमी में आ गई हैं इस संगठन के आने से दंतेश्री फाइटर के आने से संख्या में बहुत ज्यादा इजाफा हुआ है जैसे आप उसके बाद की न्यूज में देखेंगे तो संख्या काफी बड़ी है और महिलाओं ने बहुत ज्यादा संख्या किया है चाहे वो जन्मिलिशिया का या फिर तो एसी ऐसी महिलाओं ने सरेंडर करके मुख्यधारा का वो हिस्सा बने हैं और एक और शीज उनके बारे में बताना चाहूंगी, दंदेश्वी फाइटर्स को अभी 26 जनुवरी की परेड में शामिल किया गया था, यह एक बहुत अच्छा मौका था जब सरेंडर काडर ने क्योंकि पहले काले जंडे को सलाम करती थी, उन्होंने परेड 26 जनुवरी की परेड में शामिल हुए और राष्ट्री जंडे को सलामी दी, तो उन लोगों ने खुद यह बात बोली कि हम बहुत ज्यादा गौरवाइन्वित पैंसूस हो रहे हैं कि हम मुख्यधारा में कोई सवाल? जी मेडम मैं निदु कमल जी और दिनेश्वरी जी को भी मेरे लिए वर्दी बहुत प्राओड फील कराती है क्योंकि मेरी फैमली पुलिस बेग्राउंड से हूँ, मेरा सरसुरा, मेरा मायका, पापा, दादा सब को मैंने वर्दी में देखा है और बहुत इच्छा थी कि मैं भी वर् क्योंकि उन्होंने इतना दिनों होता है क्योंकि उन्होंने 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 पहली शर्थी कि मेरी बेटी का विवा किसी पुलिस बाले से नहीं होगा, तो मेरा सवाल यही है आप दोनों से क्योंकि आज हम अभी भी हम पुरुष प्र आप लोग किस तरह इसको फेस करते हो और कहीं न कहीं आपको भी यह प्रॉब्लम आती होगी, मैं आप दनों से यह जाना चाहूंगी कि आप किस तरह इसको एंडल करते हैं, थैंक यू. इसके जवाब मैडम बोलना थोड़ा सा मेरे लिए कठिन है क्योंकि मैंने अभी तक यह फेस नहीं किये है, बहुत लोग मुझ से बोलते हैं कि एक मेल डॉमिनेटर ससाइटी है, और पुलिस में भी आप देखेंगे, तो हमारा स्यादातर फोस जो है, मतलब यह है, लेकिन बं करते हैं कि मिष्टना थोड़ा सा मेरे सारी आपका एक्सपरिय 이제 कैसा है, है मम की मिषाल ने लोग, मतलब कोई मेल s.p. जितनी कमांद नहीं होते हैं, मम का इतना ज्यादा कंट्रोल है, तो बिल्कुल महम के ज Seiten Male Exact Actmist atama हम लोग भी चल तो फिर मैंने भी यहीज फेज नहीं की, जब आप किसी पद पे होते हो तो उसकी responsibility है, आपको सिखा देती है, और आपके अंदर इतना आत्मविश्वास जगा देती है, कि आप अगर सामने वाले को order देते हो, तो वो order ही है, और वो उसके लिए मानना बहुत ज़रूरी है. मैडम, मेरी एक जिग्यासा आई जब आपने दंतेश्वरी फाइटर्स के बारे में बताया, कि वो सारी जो सरेंडर करके जो महिलाएं उसमें आती हैं, और नाओ देरली कांट्रीबुटिंग फॉर्द कांट्री, तो क्या उनकी जिंदगी उतनी स्मूथ होती है, या नक्सली उनको एक अनिमी की तरह देखते हैं, या फिर वो सामाने जिंदगी जैसे आप और यहाम जीते हैं, ऐसे जी पाती हैं? बल्कि मैं कहना चाहूंगी कि जब वो नक्सल संगठन में थे, तो उनकी लाइब बहुत ज्यादा चैलेंजिंग थी, जैसे ही उन्हों ने सरेंडर किया, तो पहले उनका ही भी जब हम एक्सपीरियंस सुनते हैं, तो वो हमेशा बताते हैं कि जब हम सरेंडर कर दे, पहले बहुत जब हम सरेंडर करने जाएंगे तो पुलिस हमें या तो आरेस्ट कर लेगी या एंकाउंटर में मार देगी, तो इस तरग की जो भांतियां लोग फैलाते हैं, तो उससे वो सरेंडर करने से बहुत जादा बचते थे, पर जब उन्होंने सरेंडर किया तो उनका रिह रिहाबिलिटेशन हुआ, जैसे दंतेवाड़ा में मैं बताना चाहूंगी कि शान्ति कुझ एक जगा बनाई गया है, जहां पर इनको रिहाबिलिटेट किया गया है, उनके आवास की जगा है, मतलब उनके लिए घर बनाए गये हैं, और उनको अलाट किया गया है, वहां अ अच्छी लाइफ वो लीड कर रही है, एक एक जैमपल है, नाम नहीं लेना चाहूंगी, उनके साथ जब वो नकसल संगठन में थी, तो बहुत जादा, मतलब वो प्रेगनेंट जब थी, तो उनका जबरदस्ती अबॉर्शन कराया गया था, मतलब वो चाहते हैं कि कोई भी महिला नकसली है, वो मा ना बने, क्योंकि मा बनते ही, सेंसिटिविटी आजाती है, यह पेपर में हमने पड़ा था, भी कुछ दिन पहले आया था, तो उसी का मैं बोलना चाहूंगी, कि उनके साथ जब ऐसी इतना ज्यादा अत्याचार हुआ, उस एट्रोसिटी की वज़े है, आज महिला दिवसे आपका हाथ हम बात में लेंगे उदर से पहले, इसके पाद है, नमशकर मैं, पहले तो महिला दिवसे आप सब को बहुत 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 बढ़ाई, मैं डॉक्टर रिटेश मिष्रा प्रगती कॉल रही है, हम जेंडर सेंसिटाइजेशन की बात करते ह हैं तो जहां तक मेरी समझ है, जंडर सेंसिटाइजेशन मतलब मेल एंड फीमेल बोथ हार एक्वल, और अस्पेक्स, लेकिन क्या हम सेक्स बेस्ट बाइसे वर्क प्लेस में फेस नहीं करते हैं, आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में, आप सोस्ती हैं कि जितने भी वर् इसके लिए गवर्नमें ने अगर कोई भी सेक्शल हरास्में चेस आते हैं तो इसके लिए विशाखा कमिटी हैं, बद उसको हम प्रमोट करेंगे, जब उसको हम की पोस्त में लेकर आ जाएंगे, तब मैं समझती हूँ कि हम उसको जस्तिस देते हैं, जब हम लोग ही कुछ क करने ही पाते हैं हमारे अधिनसलों के लिए देन हम और किसी से उमीद करने से भी ठीक नहीं है, तो अभी आप देखेंगे तो मतलब सरकार भी मतलब अच्छे पोस्त पर महिलाओं का रप्रेसेंटेशन हैं लेकिन बिल्कुल यह बढ़ सकते हैं उसमें तो नो ड़ाउट है लेकिन मैं यह कहती हूँ कि हमको महिलाओं को बढ़ाना चाहिए हमारे ही नीचे जो महिलाओं है यह हमारे जो महिलाओं आसपास है उसी को हम जितने वजूद देते हैं उसको जितने हम अपलिफ करने के प्रयास करते हैं उसी में मुझे लग रहे कि इस प्रॉब्लम का मतलब पुरिष पुलिस कर्मी ही काम करें, बिलकुल नहीं, साइबर में यह हर फिल में अभी महिलाई इतना अच्छा काम करकर आगे आ रहे हैं, आगे आने वाले संच्वरी, आगे आने वाले डेकेड, I think that is महिलाओं का और रप्रेसेंटेशन होगा, और आगे बिलकुल बढ जहां पर महिलाओं ऑपरेशनल कमांड का हिस्सा हो सकें, महिलाओं उन ऑपरेशन का पार्ट हो सकें, जो की कॉमबेट ऑपरेशन होते हैं, इसकी स्थिति क्या है? दन्तिश्वी फाइटर्स एक्चली इस सिंबॉल ही था जेंडर पैरिटी का, जैसे एक धार्ना होती है कि ऐसा लगता है कि सिर्फ पुरुष जो अपनी फोर्स है, सिर्फ वही ऑपरेशन में जा सकती है, महिलाओं नहीं, और जैसे अभी, मतलब इस कंटेक्स से थोड़ा जैसे सुप्रीम कोर्ट की अभी जो रूलिंग आई है कि उसमें की आर्मी विमन ओफिसर्स हैं वो भी अप कॉंबे ट्रोल में रहेंगी, तो यह रूलिंग तो बाद में आई, उससे पहले हमारे पुलिस डिपार्टमेंट में महिला कमांडोस को बनाना एक ऐसी पहल थी अ खार्शन के सकतला है मैंडूस में ममस्तों की मत का इसमाल थी अप के आपके पासा शरी और को प्रशन किसी का जी में अप नमस्कार, मैं आप लोग से ये पूछना चाहती हूँ, कि हम अपनी बच्चियों को सुरक्षा के लिए क्या कहने हैं, पैरेंट्स हमारे आज कल आप देख रहे हैं, इतने ज्यादा क्राइम और लड़कियों के लिए, तो हमें अपनी बच्चियों को सुरक्षा देने के परवरिष पर हमको बहुत ध्यान देना है, परवरिष से मैं ये भी मानती हूँ कि वो अगर किस प्रकार से, मतलब इंटेनेट यूज करते हैं, फोन यूज करते हैं, सोशल मीडिया यूज करते हैं, तो मैं यह नहीं बोल रहे हैं कि उसके प्रिवस्पी को इनवेड करने के लिए, लेकिन ऐसे पेरेंट हमारे ये दायतु भी बनते हैं कि मतलब वो सही प्रकार से, मतलब वो कॉंटेंस का वाच करें, सही प्रकार से, मतलब वो इंफोमेशन उसके पास तक पहुंच जाए, और दूसरी सबसे बड़ी बात है कि मतलब बच्चों को आतम अंदर भर बनाने के लिए, मतलब हार आतमी बोलते हैं कि सेल्फ डिफेंस सिखाना चाहिए, कराटे सिखाना चाहिए, लेकिन मैं मानते हूँ कि यह सब सेकंडरी आसपेक्स है, प्रेमरी आसपेक्स यह है कि उसके अंदर एक सेल्फ रस्पेक्ट उसको अपने प्रती एक रस्पेक्ट होना चाहिए, अगर मुझे अपने उपर ही रस्पेक्ट नहीं है, तो मैं किसी और को कैसे रस्पेक्स करेंगे, त वे भी सही परविरिश लेकर आना चाहिए लेकि जैसे हमने कहा है कि घर के अंदर का जो कंडिशनिंग है अगर कोई भी खाना खाने के बाद अगर अगर उट जाए तो हमारे प्लेट मतलब बॉई है या गर बॉई है तो दोनों को बोलना चाहिए अगर आपने खाय तो बेट एक सवाल यहां से आखिरी सवाले लेते हैं सरका फिर जी सर मेरा नाम नाम नागेंदुबे है मेरे दो बेटिया मैं से महसूस करता हूं कि बच्चियों को या महिलाओं को पीछा करने में कहीं ने-कहीं महिलाओं का ही रोल जादा रहता है य़से मेरी बच्चियां जब कि ठीक वाजाएंगी लेकि मेरी वाइप का पांच वार छे वार फोना जाता जैसे आठ बजे को ताइम है तो कम से कम चार वार फोना जाएगा देखो बच्ची आई की नही आई इस दहरना को कैसे चंज किया जाएगा क्योंकि जब मा भरोसा नहीं करी अपनी बच्ची की तर लेकिन मा का रोल बहुत जादा रहता है एक दम एक्रिसी रूप से कि नहीं देखिये फोन करिये जाएगे तो इसके लिए आपका क्या कहना है मैं पूल में थोड़ा सा क्वेस्टिं संजने होगे ताप बोल रहे की मणा बच्चों के उच्पन नहीं दो नहीं कह एक रहे की घर पछिल्सआ पर उनKA कहीं और है इनका कहनora मतल्सा अगर मैं अभी यहां पर भी बैठी हूँ, तब भी मतलब मल्टी टास्किंग के कहीं पर एक हमारे अंदर जो है, वो कंडिशनिंग भी एक प्रकार से मेरे खहल से काम आरे है इसमें, तो वो धीरे-दीरे ही मेरे खहल से वो यह होगा, मेभी नेक्स जडेरेशन यह नेक्स जडेरेशन इसमें हम कुछ चैंजेश चाहिद लिख पाएंगे हमारे सत्र का, मैं एक सवाल लेता हूँ, लास्ट, बिल्कुल खत्म होने वाला संग्षेप में पूछिएगा मेडम महिला दिवस्की आप सभी को बहुत-बहुत बधाई, मैडम मैं यह पूछना चाहती हूँ, अभी जो सर ने जो कोस्टन किया है, उनकी वाइब का जो वो निश्चित तोर से सही है, उसका में कारण यह है, माबाप तो अपने बच्चों को अच्छा परवरिष देते ही हैं, लेकिन आजकल बच्चे व्याशन की ओर जा रहे हैं, इसकूल के आसपास, ड्रक्स वाले लोग ड्रक्स की सप्लाई करते हैं, तो इसका रोग कैसे हो जिल्ले में हमने एक कॉंसेट रेक्षा टीम गटिद किया है, तो रेक्षा टीम निश्यत रूप से मतलब स्कूल्स में जाते हैं, इसके बावजूद भी जब भी हमको कुछ इस तरीके के शिकायत मिलते हैं, तो हम उस पर कारवाया बिलकुल कर देते हैं, लेकिन यह अभी जब भी नहीं बोल रोगिया कि यह पूर्न तरीके से ख़तम है, इस पर लगातार काम जारी है और आगे भी काम जारी रहते हैं तो हम उस पर एक्ष्ण लेते हैं, मैडम जितने भी पांठेले हैं और मेडिकल स्टोर है, खुले आम ड्रक्स बेच रहे हैं, लेकिन उनके यहां तक मेरी जानकारी जो बड़े बड़े हैं कुछ जगा तो हो रहा है लेकिन हर जगा नहीं हो रहा है और इसकूल की संख्या बहुत ज्यादा हो गई है इस पे अगर कुछ भी स्पेसिफिक्स है तो हम मुस पर मदद देखेंगे और एवन जनरली पर अभी तो और मुहिम हम बढ़ा देंगे इसके प्रत्राइब महत्तपून बात यह है कि हमारे लिए नीतू कमल जी या दिनिश्वरी नंद जी जैसे जैसे अधिकारियों की ऐसे असंख अधिकारियों की जरूरत क्यों है जरूरत इसलिए है क्योंकि एक जो सिंस अफ इंसेक्यूरिटी जो असु सुरक्षा सिर्फ ऐसे आफिसर्स को आगे लाकर दिया जा सकती है ऐसे कई सारे असंख अधिकारियों के जरूरत है थोड़ी जिम्मेदारी उन लोगों को भी उठानी पड़ेगी जो जजों की कुरसी पर बैठे हुए है क्योंकि अगर हमने जस्टिस सिस्टम को इंप्रू पुलिस आफिसर हैं जिनको लोग प्रेड़ना के तौर पर देखते हैं बहुत बहुत आभार।